हाँ तो अभी हमने देखा कि limit x tending to 0 e की पावर 1 by x minus e की पावर 1 by x upon e की पावर 1 by x यह minus plus e की पावर minus 1 by x एक ऐसी limit है यह एक ऐसा function है जिसका limit does not exist है ldne है limit does not exist है मतलब यह वाली limit को याद रखेंगे जब differentiation हम चेक करने चलेंगे तो उस time पर मैं direct एक concept बताऊंगा कि ldne के साथ direct आप चीजों को देख पाते हैं कि हाँ यह आपकी limit exist कर रही है या limit exist नहीं कर रही है तो difference ability पर किस तरह का effect डाल रही है कई बार ऐसे हम direct ldne निकाल के फिर चेक कर लेते हैं कि यह आपका differentiable है कि नहीं यह बहुत basic concept ncrt के ही किताब से उठाया गया concept है इसको अभी बता रहे हैं वहां पर भी मैं आपको याद दिला देंगा हाँ यह देखो मैंने आपका वहां पर ldne वाला concept मैंने बताया था नेक्स्ट अगला एक्जामपल लेते हैं अगला एक्जामपल लाइक question हमने दे दिया कि fx एक कोई function है जो आपका लिखा है माल लेते हैं लिखा है cos of 10x minus cos x upon x square यह तब है जब x not equal to 0 और 0 जब x equal to 0 सवाल में कह रहा है आपसे कि check continuity j continuity at x equal to 0 तो देखो बच्चों पहले तो क्या बतावा यहां पर आपको किसी तरह का कोई attraction या किसी तरह का कोई आपको उन 6 में से कोई एक function दिख रहा है क्या जो हमने 6 function लिखाया था कौन कौन 6 function लिखाया है एक पहला function में लिखाया था कि भई होना चाहिए मॉडूलर्स ग्रेटेस्ट इंटेजर फ्रेक्शनल पार्ट फंक्शन या तो डिफाइंट फंक्शन या सिगनम फंक्शन या वो छुपा रुस्तम फंक्शन में से कोई भी तो उन्हें अगर कोई नहीं है तो अगर तब आपको लेचल आरेचल लिकाल लगा के जबरजस्ती अपना टाइम वेस्ट करने की जड़ोत नहीं है अगर उन्हें से कुछ नहीं है तो डाइरेक्ट आप इसको यह वाला पंडा पुला लो लिमिट एक्स टेंडिंग टो जीरो एफ आफ x is equal to f of a is equal to finite यह वाला फंडा डाइरेक्ट लेके चलेंगे अगर हमें उच्छे में से कोई एक भी function नहीं मिला तो यहाँ पर हम एक पहले बात बता दें कि f of 0 की value 0 पे आपका 0 दे रखा है अब हम आगे बात करेंगे यह लिमिट extending to 0 के लिए हम निकालने चलेंगे देखो म मैंने board को भाग में बाट दिया अब हम यहाँ पर इसकी बात करने वाले हैं लिमिट extending to 0 extending to 0 का मतलब की x not equal to 0 है मतलब की extending to 0 अपन ले लेंगे यहाँ पर cos of 10 x minus cos x upon x square अच्छा इसको करने के लिए इसका पहले जब कभी भी limit निकालना होता है तो पहले हम form चेक करते हैं तो इसकी form कौन सी है अगर हम form देखें तो 0 put करें तो cos 0 cos 0 की value 1 minus cos 0 की value 1 1 minus 1 उपर में तो 0 आ गया नीचे में put किया 0 0 by 0 form चेक करने के लिए आप एक तो पहला आपके दिमाग में आता होगा deal rule या जिसको की कई बार लोग बोलते हैं लॉपिटल लॉपिटल रोल एक तो यह आल आता है या फिर आप स्टेंडर्ड लिमिट का भी यूज कर सकते हैं मैं दोनों मेथर से इस साथ रहता हूं कि स्टेंडर्ड से भी कैसे निकालेंगे और deal से कैसे निकालेंगे पहले मैं स्टेंडर्ड लिमिट का यूज करता हूं लाइक अगर मैं पहले स्टेंडर्ड लिमिट से यूज करूं तो यह बन जाए ना यहाँ पर कॉस आफ टैन एक्स माइनस कॉस एक्स अपान आपका एकस स्कॉल है इस्टेंडर्ड लिमिट कौन सी यूज होगी यहाँ पर देखो कॉस X है यहाँ भी कॉस है तो इस्टेंडर्ड लिमिट बस सिंप्ली यही वाली लिमिट extending to A हमने बता रखा है आपको 1 प्लस कॉस से कॉस सेम पाई सेम का स्कॉर यह वाली लिमिट यूज करना है क्योंकि इस वाले केस में अच्छा एक चीज़ यहाँ पर हमने बोला था कि यहाँ रखना यहाँ ध्यान रखना इसको कि मैंने हिंदी में लिखा था ध्यान देने वाली बात यह है कि as X tending to A same tending to 0 अच्छी तरह से खुबसूरत तरीके से लिखने लगी 1 plus cos of 10X upon X square अलग अलग कर दिया माइनस 1 plus cos X Y X square यह अलग अलग कर दिया अब इसको करने का तरीका देखो क्या लिखा हुआ है वहाँ पर कि 1 plus cos same by same का square यहाँ पर 10 है तो नीचे में 10 का square चाहिए तो बच्छों हम कहा करेंगे यहाँ पर कि 10 की एक यहाँ पर उधारी लेंगे लेकिन इसका whole square लेंगे यहीं पर 10 की उधारी चुपता खा देंगे 10 की उधारी लिया 10 की उधारी चुपता किया पहले से X square था उसको हमको ignore अंदेखा नहीं करना है अंदेखा करेंगा बुरा बान जाएगा मतलब आंसर नहीं देगा यह 1 प्लस कॉस X by X square अच्छी बात है क्या है अब इस पूरे की वेलू इस पूरे की वेलू यहाँ पर आप 1 by 2 10 X by X का whole 10 X by X का integration आओ यह 10 X by X की limit हम जानते है standard limit 1 होता है minus इसका standard limit 1 by 2 आंसर आ गया 0 यहाँ देखो तो क्या इसकी क्या यहाँ पर बिल्कुल similar जाके यहाँ पर आ गया कि limit extending to 0 F of X is equal to F of 0 is equal to 0 और यह सभी luckily finite भी है तो यह हम कहेंगे therefore F X is continuous at X equal to 0 अब आपको आई होप समाज में आया होगा अब ज़र सर्ट अगले example एक और करेंगे यह तो आपका अभी basic example चलने है थोड़ा सावर अगले example की तरफ बढ़ेंगे ठीक है तो अगले example पर बात करते हैं अगले example या अगले सवाल मैं दे रहा हूं जरह सा इस सवाल को ध्यान से देखना यह सवाल का level थोड़ा समय बढ़ा रहा हूं पिछले सवाल से इसका level थोड़ा समय बढ़ा रहा हूं लाइक मैं इसने सवाल पूछ भी दिया पहले ही की find f0 आपको f0 find करना है if if of x is equal to आपका सवाल दे रख रहा है suppose की log cos x log cos x अगले सवाल का level मैं थोड़ा से बढ़ा रहा हूं जाँ जहां से देखना fourth root of one plus x square minus one one plus x square minus one और ये तव है जब x greater than zero जब x less than zero है उस case में उस case में ये है e की power sign x minus one upon upon मालो लिख दिया मैंने की log of one plus ten to two x सांदार अब आप उसे पूछ रहा है कि above zero निकालना है आगे और बात मालो बोल रहा हूं मैं कि each continuous at x equal to zero ये जो function है वो x equal to zero पे continuous है तो इस case में हम कैसे इसको करेंगे deal कैसे करेंगे पहले हम इसका मतलब समझते है पहले तो ये देखो कह रहा है कि एक equal to zero पे continuous है तो इस पूरी line का मतलब ये होता है कि LHL equal to RHL equal to f of zero equal to finite होना चाहिए देखो ये बात तो आपका सवाल में given है ये चीज तो आपका given है अब आपका अगर ये continuous है देखो सवाल में पूछने का trick है कि हो सकता है कि continuous ना भी हो ये पूछ रहा है मतलब ये पूछ रहा है मतलब ये पूछ रहा है अगे कि अगर ये continuous है तो LHL और RHL हम निकालेंगे और अगर वो बराबर हो क्या तो हम कहेंगे कि ये पूछ रहा है अगर वो value सारी finite है तो अच्छा LHL और RHL की बात क्यों कर रहे है कुछ center of attraction है इसमें तो है इसमें attraction है अगर आप रिखा जाए तो यहां पर less than, greater than मतलब defined function है मैंने बता रखा है defined function का मतलब greater than और less than पर अलग-अलग function होना चाहिए आज़ेगा समझ में तो यह हम यहां पर LHL निकाल रहे हैं पहले हम पहले RHL निकाल लें क्योंकि उपर दिख रहा है greater than 0 वाला तो RHL अगर हमने निकाला तो हम यहां पर आपका बतायत है कि put कर देंगे put कर देते हैं कोई बुराई नहीं है put कर देंगे put x is equal to 0 plus h ताकि clearly अपने को दिखे limit x h tending to 0 और यह ले लेंगे आपका f of 0 plus h मतलब कि limit h tending to 0 limit h tending to 0 यह हो जाएगा cos h upon इसको जाएगा देखो मैं लिखना हूँ इसको 1 plus h का square की power 1 by 4 देखो इसको 1 plus 6 square का whole power 1 by 4 माइनस 1 अप पहले देखे तो standard limit use करेंगे standard limit ही अपने लिए basically ज्यादा अच्छा होता है अगर जब आपका standard limit भी कठीन होने लगे तो dl लगना चाहिए dl बहुत rare use करना चाहिए वैसे देखा जाएगा इसको form चेक करूँ तो form चेक करेंगे तो देखो यह आपका h tending to 0 यह 0 किया तो cos 0 cos 0 की value 1 तो log 1 की value 0 नीचे में 1 plus h square की power 1 by 4 10 किया तो 1 minus 1 0 अब यह 0 by 0 का form है मतलब की आप dl भी use कर सकते है मैं फिर से further dl use नहीं कर रहा हूँ कर सकते हैं कोई बुराई नहीं है dl use कर सकते हैं लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ dl तो सब लोग कर लेंगे वोग है फाना कनतले हम लगाने वाले है लगाने वाले है log 1 plus same by same याद करो हमने limit में पढ़ाया था 1 is equal to होता है 1 if लिमिट extending to A और वही बात है कि A पे tend करते समय सेम tend करना चाहिए आपका 0 की तरफ तो यह ही आपके हमने limit यहाँ पे उज़ करेंगे 1 तो देखो यहाँ पे log को सबसे पहले जरुरत है 1 की तो 1 की जरुरत है तो एक काम करें यहाँ पे दे दे अपने मन से तो कैसे बनता है चीजें आप ध्यान से देखो आपको मजा आ जाएगा इस सवाज में कैसे चीजों को लोग बनाते हैं standard limit के पाउम में बाकि मैं दूसरा इस पर पिछले वाले सवाल में मैंने यहाँ नहीं कर पाया लेकिन इसमें मैं डीयल से करूंगा अब देखो डीयल भी आपको लगा दूंगा इसमें तो पहले हम standard limit यूज कर रहा है लॉग और देखो हमने यहाँ पे कहा लॉग इसको ज़रुत है वन प्लस हमने वन प्लस कास एच कर लिया माइनस वन एक जोड़ दिया यह घटा दिया इसको एक साथ लिए थोड़ा क्योंकि जो बचा है और देखो सेम बाई सेम मतलब नीचे में यही हो जाएगा और यही चीन हमने लिख दिया फिर हमने इसकी उधारी लिया तो यहीं प्लस कास एक स्कार कर लेते हैं यही इतना हमने इसको नहीं प्रगा दिया अच्छा इसको ज़रूर आपको भी धुर्दर पहले देखा कि आप यह भी जानते होंगे यह वाली अब है अब आप नीचे यहाँ पर देखे यहाँ पर देखे तो यहाँ पर हम भाइनोमियल भी यूज करेंगे क्योंकि binomial theorem यानि binomial theorem के लिए मैंने बोल रखा था कि one plus very small number की power अगर one by something होगा उस case में हम binomial का apply करेंगे तो यहाँ पे हम binomial apply करने जा रहे हैं और यहाँ पे अगर हमने binomial apply किया तो देखो into देखो क्या बन जाएगा यहाँ पे लिए रहा हूँ कि binomial apply करने के बाद यह हो जाएगा मैंने कहा था binomial सिर्फ एक term तक apply करेंगे इसको totally दो term तक one plus one by four into h square minus one यह one से one कट गया अब जाएगा देखते है क्या finally बन चुका है h tending to zero log one plus cos h minus one upon cos h minus one एक एक इठा हो गया into cos h minus one by h square एक हो गया into h square by यहाँ पे one by four into h square यह h square से h square कट गया अब अगर limit put करेंगे तो यह value one दे दिया यह value one by two दे दिया चार यह वाली value minus one by two दिया क्योंकि one minus cos x by x square के value one by two होता है तो इसमें minus उधर है जानि आपका minus one by two हो गया चार उपर चला गया चार हो गया answer हो गया minus two मतला हमने lhl निकाला rhl निकाला तो rhl आगया हमारे लिए minus two rhl equal to minus two अब हम निकालेंगे lhl देखो lhl निकालने चाह रहे हैं lhl हो जाएगा आपका lhl के लिए हम इसमें यूज करेंगे इस वाले function को लेंगे यारी हम पहले put कर देते हैं put x के जगा पे 0 minus h और यह वाला function हम लेंगे तो यह हो जाएगा आपका limit h tending to 0 देखो यहाँ पे 0 minus h put करेंगे तो यह जाएगा e की power minus sin h minus one यह मैं सुचना कि बहुत कठीन हो रहा है यहाँ पे हो जाएगा log log और यहाँ पे minus h put के देखो minus बाहर हो जाएगा minus ten to h और बच्चो कोई कठीन नहीं है फिर यहाँ पे standard limit e की power x minus one upon x limit में बहुत बाद इससा चीज़े हम कर चुके हैं तो अब यहाँ पे simply जो चीज़ नहीं है उसको लगाएंगे और उसको उधारी बहुत चुकता कर देंगे तो यह जाएगा limit h tending to 0 e की power minus sin h minus one upon minus sin h सुचो same by same जो उपर में है वही नीचे में into यहाँ पे इसकी उधारी चुकता कर दिया divided by यहाँ पे log one minus ten to h लेकिन यहाँ देखो वहाँ पे log one plus है नीचे में minus ten to h से आपको divide करना पड़ेगा तो यहाँ पे हमने multiply भी किया minus ten to h से और अच्छी बात यह हो गई कि यह कट गया यह और यह कट गया अब ज़रा बताओ इस पूरे की value तो इस पूरे की value आ गई आपकी कि यहाँ आपकी इस पूरे की value हो गई one इन्टो इस पूरे की value हो गई फिर से इस पूरे की value हो गई वाँ इन्टो बज गया side h by ten to h और इसकी value आपको पता ही हो गई कि हो जाएगा क्या यहां पर लेजल बराबर आरेचल आया क्या नहीं आया जब नहीं आया तो हम यहां पर देखो लिख रहे हैं बागी चीजे के लिमीट डाज नाट एक जीश्ट अगर लिमिट भी इसनहीं करी तो हमें यहां कर सकते हैं क्योंकि इसकी लिमेट विखेश नहीं करी आप होगा समझ में आ रहा होगा आपने एक्टूल में क्या करके रहे हो आप ऐसा होड़ी एक नहीं आप यहां पे the process कर रहे है यहां तो हम क्या कर रहे है लिमिट स्वाल कर रहे हैं वो कंटिनुटी तक उस बेसिक कॉंट सेप्ट है लिमीट का बैसिक कॉंसेप्ट है तो आपका अगर लिमीट अच्छे से आई है हमको तो हम कॉन्टिनीटी उसको लहल रहल लहल करके ही निकाल ले हैं सिर्फ उसमें यूज कर देना है अपने को वही वाला यह बेसिक फंदा एले चल बराबर एफ आप 0 बराबर फाइनाइट नमबर ठीक है तो हम आप पढ़ेंगे finding ABC value type questions हमने पिछले दिनों जब आप limit में पढ़ लाथे तो इससे सवाल हमने बहुत किये थे ABC यानि constant की value find करना इसका बिल्कुल basic वही होता है limit वाला इसमें सिर्फ थोड़ी सी continuity की चीज़े फदल जाती है बढ़ जाती है like जैसे मैं सवाल से start करता हूँ आप सवाल देखेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ अपसर तो वहाँ बतायत है जैसे मैंने मालो सवाल लिखा if fx को एक function है इसको यह लिखा है 3x square plus ax plus a plus 3 upon x square plus x minus 2 सवाल गोला है कि इस यह एक continuous function है इस continuous as i takes equal to minus 2 then fine दो बाते मैंने पूछ लिया a minus 2 and a यह दोनों बाते मैंने पूछ लिया आप से आप ज़रा बताएंगे कि निकालने के लिए हमें क्या करना होगा पहले तो यह continuous दे रखा है इसका मतलब यह होता है कि यहाँ पर किसी तरह का पहले देखो वो छे तरह मेंसे कोई function नहीं है मतला modulus, greatest integer, fractional part, sign, defined function या चोर function या छुपारुस्तम function मेंसे कोई function नहीं है तो हम इसको सीधे सीधे use कर लेंगे limit x tending to minus 2 a of x is equal to is equal to a of minus 2 is equal to finite बस इसी concept को लेके चलेंगे लेकिन इसका अगर यह है सब exist कर रहा है सब पराबर है मतलब यह है कि इसकी जो यह limit है यह वाली जो limit है limiting value इसकी limit exist कर योगी और इस जैसे ही limit exist का नाम सुनो अपना दिमार स्वीच का उतरंद की limit में यह बात क्या होई थी यह था limit में minus 2 3x square plus ax plus a plus 3 upon x square plus x minus 2 तो इसकी limit exist कर रही थी तो सबसे पहले मैंने कहा था आपको चेक करना चाहिए आपको सबसे पहले चेक करना चाहिए इसका form form क्या है form के लिए मैंने कहा था denominator चेक करो denominator 0 आगया तो numerator को क्या होना चाहिए must be तो मैं यहां भी लिख दे रहा हूँ देखो इसका form अगर हमने चेक किया तो denominator मैं रखा minus 2 minus 2 का square plus 4 minus 2 minus 2 0 तो यह होते हैं मैंने कहा था numerator must be 0 at x equal to जिस point पे पूछ रहा है a तो a पे यानि आपका होया numerator is equal to 0 this implies minus 2 numerator में रखो 3 into minus 2 का square plus a into minus 2 plus a plus 3 must be 0 इसका मतलब हुआ इसका मतलब हुआ यह देखो यह हागया आपका यह होगया आपका 4 3 multiplied with 12 और plus 3 15 minus 2 plus a मतलब आपका 15 minus a equal to 0 मतलब a equal to direct हमारा आगया 15 a अगर 15 आगया अब हम इसको निकालेंगे अब a की value आ गई दो चीज़ पुछ सतस में a आ गया limit आ गया limit का use करके हमने a निकाल लिया अब यह limit की value मिल जाए तो a of minus 2 के बराबर हो जाएगी अब चलो limit की value निकालते है मतलब 9 अब a equal to 15 का use कर लेंगे मतलब यह हो जाएगा limit x tending to minus 2 a of x के जागर पे हमारा था 3x square plus ax plus a minus 2 upon plus 3 sorry plus 3 upon x square plus x minus 2 था अब हमने a की value यूज कर लिया 3x square minus plus 15 x plus 15 plus 3 upon x square plus x minus 2 अच्छा आपको पता ही होगा इसको करने का तरीका lopital लगा सकते है या फिर या फिर हम use कर सकते है आपका factorization या तो lopital या factorization factorization पहले इसको मैं लिख लेता हूँ 3 का मन किया x square plus 5x और यहां से देखो तो बच गया 6 नीचे में x square plus x minus 2 चाहे तो lopital लगाए चाहे तो factorization करे factorization मैं कर देता हूँ lopital मैं सबसे layer लगाता हूँ आप लोग यूज करना है बेज़क lopital यूज करना है जहां lopital फसना वहाँ पे आप मेरा वाला method यानि आप standard limit यूज करना है lopital इसलिए मैं कम यूज करता हूँ क्योंकि वो आसान होता है हर को यूज करके वही निकालता है लेकिन जब फसते हैं lopital में जब complicated होता है तो वापस lot के आना चाहिए इसी standard limit पे standard limit पे आपका अच्छी पकड़ होगी मजबूत होगी मजबूत पकड़ होगी तो हम आपका lopital तो किसी भी time पे लगा कि किसी भी सवाल को कर सकते हैं यह हो क्या इसके factor हो गया सबको इसका factor तो रट चुका होगा अभी तक बचपन से करते आ रहे हैं x plus 2 x plus 3 और इसके भी factor है x plus 2 x minus 1 और याद करो मैंने कहा था जिसकी वज़ा से 0 हो मतलब जिसकी वज़ा से आया उसी को काटो जिसकी वज़ा से indeterminate form बार रहा था लिमिट में बार बार बोलता था जिसकी वज़ा से पैदा हुआ उसी को पहले खतम करो यह पैदा हुआ है यह x plus 2 मतलब अपने पिता जी के लिमत ले ले न मतलब यह x plus 2 की वज़ा से हुआ तो यह x के जगा पे minus 2 डाला plus 2 डाला कट किया यह 0 कट किया और जैसे कट किया अब लिमिट पुट करो बेज धड़क यह answer देगा 3 into minus 2 plus 3 upon minus 2 minus 1 वो पर plus 1 नीचे minus 3 यह इसको काट के answer दे रिया minus 1 तो यह इसी के बाराबर हो गया a for 2 equal to minus 1 और a equal to 15 यह हमारा अगले सवाल यानि यह सवाल आपको बन गया यह equal to 15 अगया a for minus 2 equal to minus 1 हो गया concept बिल्कुल basic है आप इसको कभी भी use कर सकते हैं चलो next सवाल पर बात करते हैं तो next question पर बात करते हैं अगला question मालो के आपके सामने है अगला question है कि अगर आपको मालो के पूछा है दिया है fx is equal to यह कि 6y5 ने को सवाल थोड़ा अच्छे है सब के सबब 6y5 की power 5x upon cos 8x यह तब है जब x की value 0 से बड़ी 5y2 से छोटी और आपका x is equal to 5y2 पर v plus 2 है और आपका x is equal to greater than 5y2 पर 1 plus mod cos x का power a mod 10x upon b है तो आप से पूछ रहा है find a and b if if f of x is continuous at x equal to 5y2 बिलकुल सांदार समल है आप a and b type के सवाल कर रहा है यहाँ देखो defined function है यहाँ पर आपका defined function है इसलिए use lhl rhl method use lhl rhl method यह वाला method हम use करेंगे अगर कह रहा है कि pi by 2 पर continuous है मतलब कि a of pi by 2 minus h a of pi by 2 plus h equal to a of pi by 2 is equal to finite होना चाहिए अरे वही बात है limit में continuity के पहला दिन में बता रखा आपको पहले स्टार्टिंग में ही कि यही बात यही आपका lhl है इसी दुनिया का नाम rhl है और यही value at a point है तो आप हम बात करते हैं lhl निकालते हैं lhl के लिए यह वाला function यूज करेंगे तो lhl आप lhl निकालने जा रहे हैं तो lhl उदर निकालने देखो आप ध्यान से वहाँ पर कि lhl निकालने जा रहे हैं तो यह हो जाएगा lhl कि lhl के लिए हमने लिया limit h tending to 0 और हे हो जाएगा 10 is 6 by 5 की पावर 10 of 5 into 5 by 2 minus h अपान cos of 8 into 5 by 2 minus h कोई बड़ी कीज नहीं है limit h tending to 0 देख ले द्यान से बच्चो यह हो क्या 6 by 5 का पावर 10 बोलो क्या लिखने इसको क्या 5 by 2 minus 5 h लिखते हैं अंदर जाए 5 multiply करते हैं क्या cos को भी यह cos को भी लिखते हैं क्या cos हो जाएगा 4 by minus 4 by minus 8 h ठीक है अब फिर अगली line 4 by देखो यह 8 से 4 कट चुका है 8 से 2 कटा है यह हो गया आपका limit h tending to 0 6 by 5 होल पावर 10 5 by 2 minus h सोचो की कितने चक्कर काटा होगा कितना चकर काटा होगा 1 चकर 2 by फिर दूसरा चकर 4 by और फिर इसमें एक और यहाँ पे 5 by 2 इसमें से कुछ गट रहा है तो वह बारा लोग फिर्स्ट क्वाडरेंट में ही है फिर्स्ट क्वाडरेंट में है मतलब यह हो जाएगा 10 5 h और यह भी देखो जा रहा यह देखो दो चक्कर काटके और फिर मानेस 8 h का मतलब फिर्स्ट क्वाडरेंट में है पहला वाला फिर्स्ट में दुसरा में फिर्स्ट में है तो यह आपका कॉस आपका पॉजिटिव ही होता है तो 8 h आप जैसी हमने लिमिट पूट किया तो यह हो गया 6 by 5 की पावर 0 अपाउन और यानि आंसर हो गया a फाप 5 by 2 के बराबर है this is equal to a फाप 5 by 2 के बराबर है और this is equal to b प्लस 2 के बराबर है तो 1 बराबर b प्लस 2 मतलब b बराबर आ गया माइनस 1 लगी लिए यहां से b निकल चुका है देखो यहां पे आपका b प्लस 2 इकल टू पाइ बाइ टू पे b प्लस 2 लिका लेंगे आज चला जाएगा limit h tending to 0 a फाप pi by 2 plus h ले ले चाहे है इसको limit h tending to 0 1 plus mod cos pi by 2 plus pi by 2 plus pi by 2 plus h का power a mod 10 pi by 2 plus h by b के जगा पे minus 1 मैंने पहले ले लिया अब क्या हो गया यहां से limit h tending to 0 1 plus cos pi by 2 plus h minus sin h हो जाता है second quadrant में फिर a cot pi by 2 plus h second quadrant में यह भी minus cot h हो जाएगा upon minus 1 अच्छा second quadrant में आप यह sign लेकिन क्या ही फरक पड़ता है हमने इसकी value पूट किया जीरो पे जीरो पे जीरो पे value पूट किया तो यह आपका हो जाएगा देखो क्या हो गया limit h tending to 0 जैसे हमने value पूट किया यह हो गया आपका 1 plus 1 plus minus sin h का a mod cot h ठीक है अपन यह नीचे वाला minus ऊपर चला गया ठीक है आप इधर देख लो तो यह हो गया जड़ा आप आगे हम बात करते हैं इसके इसके आगे इस्टाट हाँ तो हम इसमें यहां तक पहुंचे हैं अब अगर हम इसका फॉर्म चेक करें तो फॉर्म बन रहा है वा जैसे यह पूट किया तो यह वान प्लस यह हो गया आपका जीरो और कीजीरो की पावर देखा जाये तो इनफिनिटी यह माइनस या प्लस इनफिनिटी बट हम वन प्लस जीरो की पावर इंपिनिटी को ऐसा फॉर्म होता नहीं है इसहां में हलका मिस्टिक है उसको handful से सही करते थोड़ा से यहां पे ब्रेकेट लगा देश्ट तो करदे यह क्ले क्रेक्षीन कर देखते है कि यहां पर और ब्रेकेट लगा तो आप देखो यह बन गया अब नया फॉज रवन गया क taking एफॉर्प बन प्लस यह आपको साइन है तो साइन है तो साइन है भाकी मौड में से सब हट गया मौड मौड से बहा निकला निगेटिव पॉजिटिव कर लिया और यह माइनस ए और अच्छा एक यहाँ पे यह की पाउर ह माइनस वन होता है इंटू माइनस ए हो भी निगेटिव का पॉजिटिव हो गया वन से वन कट गया आंसर आ गया यह की पाउर लिमिट एच टेंडिंग टू जीरो ध्यान से देखो बच्छो ते हो गया साइन एच इंटू माइनस ए काउट का कॉस एच अपान साइन एच यह इस से को काटा एकला सवाल कंप्लीट हुआ बन गया अले सवाल पे बात करेंगे हम नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं अगला सवाल है हमारे लिए आपके लिए कि f of x is equal to दे रखा है तेको ये आप सब limit में ये सब चीजे आपका इस तरह की बात है सब हम limit में करते है a sin 2x plus b sin x upon x की power 5 ये तब है जब x not equal to 0 है कि जब x equal to 0 है find k a a of x is continuous और कहां आपको लग रहा है कि continuous कहां देना चाहिए इसको 0 पर function तूट रहा है 0 पर break हो रहा है 0 पर continuous x equal to 0 बहुत अच्छा संदार चलो सवाल पर बात करते हैं बढ़िया सवाल है यहां पर नाइक से हम लोग बोलेंगे सारे कां करते क्यों नहीं करते हैं कि इसको डियल लगा जयते हैं मैं कहूंगा हां लगाले बिटा डियल डियल क्योंकि 0 by 0 का form है डियल लगालो सही है लेकिन डियल लगाना पड़ेगा 5 बार एक क्योंकि नीचे का constant लाने तक डियल लगाना पड़ेगा पांच बार डियल लगाना पड़ेगा कोई बुराई नहीं है आपके पास page है आपके पास pain है आपके पास दिमाग है आप खुब लगाओ एक दो तीन चार page तक करो और आपका आएगा जो answer दूसरे तरीके से आएगा और वही answer डियल से भी आएगा और दूसरा तरीका क्या मैंने बोला था series expansion मैंने बोला था आपको लिमिट में sine और का जब पावर ज़्यादा बढ़ रहा हो नीचे नहीं तो series expansion करो और sine का series expansion क्या होता है और एक पाथ और बी टाइप की वैलू निकालने में find k and find also मैं थोड़ा सवाल में उदेता हूँ find a, b, k तो आपका जब a, b टाइप में constant value find करने के सवालों में कभी भी हमको अगर मौका मिले तो series expansion maximum time यूज करना चाहिए अगर क्योंकि जब a, b का सवाल पुछता है तो नीचे का power बढ़ा के पुछता है पावर ज्यादा करता है उस case में हमको हमेशा a, b, c के लिए series expansion के यूज करें अगर power कम होता दो या एक होता तो हम dL लगा लेते यानि लगा लगा लेते side x का expansion होता है x minus x cube by factorial 3 plus x की power 5 upon factorial 5 plus dot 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 अच्छा आप मुझे आप ही जड़ा मेरा मदद करेंगे इस सवाल में मदद यह इस sense में कि क्या मुझे denominator आपका x की power 5 है तो मैंने आपको रटवा दिया है या दिला दिया अच्छे से कि कितने term तक उपर का expansion करना है सिर्फ उतने ही term तक जितना नीचे का power है मतलब नीचे का power उपर के power के बड़ावर हो जाए तो बाकी दुनिया से अपने को कोई मतलब नहीं है अपनी दुनिया अलगी चलती है क्या है दुनिया देखो x के जग़ा पर इसका expansion करेंगे तो पहला 3x minus 3x का cube by factorial 3 फिर plus 3x की power 5 upon factorial 5 पस यहीं तक आपका पहले वाले का expansion बाकी dot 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 को हम छोड़ देंगे अच्छा दूसरा यह क्यों मैं भोल रहा हूँ limit extending to 0 लगा ना क्यों मैं भोल ला हूँ किस दुनिया में चलना हूँ मैं यह हो गया 2x minus 2x का power 3 upon factorial 2 factorial 3 फिर plus 2x की power 5 upon factorial 5 अच्छा और हमें ज़रुवत है बोर्ड को थोड़ा मैं और आगे तक खीचूंगा इस बार बोर्ड को थोड़ा और आगे तक खीचूंगा और फिर आपका आखरी वाले का बन जाएगा bracket बन बी और यह x plus x cube by factorial 3 plus x की power 5 upon factorial 5 अच्छा अच्छा अब जड़ा होता हूँ यहां से कॉफिसेंट चूज करते हैं लेट एक्स टेंडिंग टो जीडो सबसे पहले किसका कॉफिसेंट लिया जाए एक्स का कॉफिसेंट चलो बताओ 3 यहां पे 2a यहां पे b मतलब 3 plus 2a plus b बहुत बढ़ी है सांदार दूसरा एक्स का क्यूब का कॉफिसेंट बताओ यहां तीनों जगा माइनस है तो माइनस x cube का कॉफिसेंट हम ढूड लेते हैं यहां देखो यहां पे है 3 3 जाए 9 तो 27 upon factorial 3 यहां पे है 27 upon factorial 3 बात में हम देख लेंगे हो क्या है यहां पे है a minus plus a into 8a by factorial 3 आपको समझ आ रहा है कि मैंने क्यों नहीं यहां से factorial 3 अटाया है और यहां पे है देखो यहां पे है plus b upon factorial 3 यह किसका coefficient अमने लिया x cube का अब हम देखो यहां पे है 3 की power 5 upon factorial 5 बहुत बढ़िया बहुत अच्छा जा रहा है अब फिर plus दूसरा बाला 2 की power 5 upon factorial 5 संदार सी बात है 2 की power 5 upon factorial 5 into a plus यहां पे है b upon factorial 5 बहुत संदार संदार बात आप लोगों ने लिख लिया यह x की power 5 आगे बढ़ते हैं अब यहां से सवाल solve हो गया आपका देखो numerator में denominator में है 0 बहुत अब यह limit exist कर रही है यहां पे अगर यह exist कर रहा है तो यह तहीं exist कर रहा होगा क्योंकि नीचे में 0 बताब indeterminate form बन रहा होगा पे exist कर रहा होगा indeterminate form बन रहा होगा तो कैसे indeterminate form बन रहा होगा अगर denominator 0 हो गया तो अभी तक तो में जबान पर आगया होगा तो x की power 5 वाला term तो खट जाएगा यानि यह वाली value तो limit की value दे देगा यानि numerator 0 पूरा नहीं करेंगे इसको 0 बनाने के लिए इसको और इसको 0 करेंगे और इसकी limit की value यह दे देगा मतलब सुनो क्या इसकी coefficient of coefficient of x is equal to 0 coefficient of x is equal to 0 and यहां से दोनों से यह देखो x की power 5 से x की power 5 कटेगा और यह limit की value हो जाएगी and a of and limit is equal to हो जाएगा limit x tending to 0 x की power 5 जब यह दोनों 0 हो गया तो यही आपका 3 की power 5 upon factorial 3 factorial 5 plus 2 की power 5 upon factorial 5 a b upon factorial 5 upon x की power 5 हो देखो यह स्वाहा और यह स्वाहा तो बचा यह यह ही limit की value हो गई तेरा इन दोनों का use करते हैं ध्यान से देखो यह लगाएंगे a3 plus 2a plus p is equal to 0 दो दूसरा वाला देखो यहां पे 27 upon factorial 3 plus 8a upon factorial 3 plus b upon factorial 3 a is equal to 0 ज्यादा काम ने करेंगे घटा देते हैं यह इसे यह इदर भेज के समझों कि इदर भेज के 0 हो चुका है इदर 0 हो चुका है घटाते हैं यह कट गया यहां बच गया 3 में से 27 निकलेगा minus 24 बचेगा 2a में से 8 निकलेगा minus 6 से हो जाएगा plus equal to 0 a is equal to minus 4 सबको देख रहा होगा a equal to minus 4 इसमें रखो minus 4 minus 8 plus 3 minus 5 b की वेलो आगे plus 5 a और b आगया की निकाला था k is equal to यही limit की वेलो limit extending to 0 फुट कर लो a आगया 3 की पाउर 5 upon factorial 5 अब आखे मुझे नहीं करने की जड़रत है आप a b c रखके निकालके आंसर देख लो कि क्या इसका आंसर आएगा यही आपका क्यक्किव लुआ जाएगी बाया यहां समझ में आ गया होगा चलो next question पर बात करेंगे अब चलो next question पर बात करते है बच्चों अब next अगले सवाल पर बात करते हैं अगला सवाल फिर से a और b ही टाइप निकालने वाला सवाल है आपका सवाल दे रखा है fx is equal to suppose 1 minus cos 4x upon x square x greater than 0 ठीक है यहां पर है root x upon root में 16 plus root x minus 4 x less than 0 और x is equal to 0 पर यह दे रखा है तो आप से पूछ रहा है each continuous same solve continuous at x equal to 0 find a find a और आसान सी बात है अगर lhl rhl बराबर होगा तो वो f of a के बराबर हो जाएगा मतलब lhl rhl equal to f of 0 तो यह सारी बात है finite होना चाहिए चलो lhl निकालते हैं पहले rhl निकाल लेते हैं उपर में rhl दिख रहा है क्योंकि 0 से बढ़ा लेना है तो limit x tending to 0 plus यह बताता है rhl निकालने जा रहा हूं 0 plus का मतलब rhl निकालने जा रहा है 1 minus cos 4x और आपको समझ आ गया होगा कि यहां पर 4x है तो नीचे में 4x का whole square चाहिए तो 4x का whole square के लिए मैं 4 से 4 का square से नीचे उपर multiply कर दिया अब जड़ा देखो अगली line हमारे लिए काम की अगर मेरे साथ साथ आप देख रहे हो तो यह बन चुका है 1 minus cos 4x upon 4x का whole square इंटो 16 यह पूरा आपका दिया 1 by 2 इंटो 16 मतलब rhl आ गया 8 आरे चल आगया 8 जड़ा lhl निकालते है lhl देखो limit h tending to 0 minus मतलब lhl निकालने जा रहे है 0 minus का मतलब lhl निकालने जा रहे है और यह हो कि आपका root x of r आप देख रहे हो अभी तक हम dl यूज नहीं किये आप अलग से सवाल हम कराएंगे आप इसको लुक्स के लिए परिसान मत हो और कितना हमने limit में कितने सवाल करा रखें तो यह हो जाएगा आपका जब ऐसा होता है अभी जीडो बैस जीडो का format है आप देख लो ध्यान से तो क्या करेंगे देख्कें, रिस्नलाइज़ेसं के लिए मल्टिप्लाइ किया और यह भी मल्टिप्लाइ कर दिया अब और यह भी मल्टिप्लाइ कर दिया अब जैसे ही नीचे डखें तो a plus b a minus b का format बन गया तो h tending to 0 minus root x 16 plus root x क्या बात है बहुत सरी 16 plus root x minus 16 क्या बात है 16 से 16 कटा है बहुत संदार root x से root x उड़ा root x से root x उड़ा root x से root x उड़ा मैं अगला दूसरा कलर का chalk use कर लो तो यहां पर root x से root x उड़ा next step में h equal to 0 put क्या actually मैं इस बार के लिए लिखे देता हूँ maximum time के मैं कोशिस करता हूँ लिखे दूँ सब कुछ limit मैंने लिख दिया ताकि कहीं से आपको कोई दिक्कत नहों हो root 16 plus root x plus 4 upon root x यह कटा अब h की बात है h क्यों x यह हां से आ गया अभी तक h में आदत बनी थी ना इसलिए h आ चुका है इधर देखो सही है तो यहां पर है यह आपका जैसे 0 put क्या दिये हों गया root 16 root 16 plus 4 मतलब की 4 plus 4 मतलब की 8 जड़ा देखो तो बच्चों LHL भी 8 RHL भी 8 मतलब LHL बराबर RHL की value आ चुकी है 8 बराबर A of 0 सवाल में यही तो A है A of 0 देखो यहां से A of 0 यह तो A है मतलब की A of 0 ही A है इसलिए A की value भी हमारे लिए आ गई 8 बहुत बहुत रनेवाल आपनों का मदद देने के लिए इसलिए सवाल में यह हो गया आपको A equal to R ठीक है चलो next question की तरफ हम proceed करेंगे अब